हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Gardening with Happiness में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मार्च के महीने में हमें अपने mogra ke plant पे इस टाइम खाद दे देना चाहिए। mogra का plant एक ऐसा plant रहता है जो कि ज़्यादा से ज़्यादा खुशबू बिखेरता है। हमारे घर, हमारे गार्डन में इसकी भीनी भीनी खुशबू फैलती रहती है। तो हमें ज़्यादा फूल पाने के लिए, ज़्यादा कलियां पाने के लिए हमें अपने mogra के पौधे पर खाद दे देना चाहिए। फरवरी के महीने में हमने mogra के पौधे पे कटिंग प्रूनिंग का वीडियो डाला था और आ, कटिंग प्रूनिंग के पंद्रह दिन बाद इसमें जो खाद मैंने दिया था उस खाद को देने के बाद रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा मिला है और इसमें बहुत ढेर सारी सभी ब्रांच पे कलियां आ गई हैं और ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी तरह से हो गया है। तो अगर आप अपने mogra ke plant में खाद नहीं दिए हैं तो अभी भी आप दे सकते हैं। जब आप खाद दे देंगे तो उसमें दस से पंद्रह दिन में के बाद बहुत ढेर सारी कलियां आ जाएंगी और बहुत ही अच्छी मात्रा में फूल भी आने लगेंगे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी मात्रा में इसमें कलियां आई हुई हैं और इसमें एक और जो कली थी, एक दो ठो कली हमारी खिल भी चुकी थी। तो चलिए मैं बताती हूँ कि आपको इस टाइम अपने mogra के पौधे पर कौन से खाद दे देना चाहिए। तो हम यहाँ पे हमने एक लीटर पानी लिया है। अब इस पानी में हम वर्मिंग कंपोस्ट मिलाएंगे। आप चाहें तो सूखी खाद भी दे सकते हैं। अगर आप कटिंग प्रूनिंग किए थे तो अगर खाद दिए होंगे तो उसके 10 से 15 दिन बाद आपको लिक्विड खाद भी देना होगा। तो दो मुट्ठी यहाँ पे हमने वर्मिंग कंपोस्ट मिला लिया है। अब इसके बाद इसमें कुछ और खाद मैं मिलाऊंगी जिससे कि mogra में अच्छी सी ग्रोथ आए। अगर आपने नहीं दिया तो इस टाइप के खाद आप बनाकर दे सकते हैं। ये है डीएपी। डीएपी पौधे में बहुत अच्छी सी ग्रोथ लाता है, पौधे के रूट को डेवलप करता है और इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन रहता है जिससे कि पौधे में बहुत ज़्यादा सी कलियां और फूल आने लगते हैं। उसके बाद ये है नीम की खली। दो चम्मच हमने नीम की खली को लिया है। नीम की खली पौधे की मिट्टी को हेल्दी बनाती है। उसमें किसी भी तरह का कोई एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल नीम की खली में रहता है जिससे कि मिट्टी हेल्दी हो जाती है। उसमें किसी भी तरह का कोई फंगस नहीं लगता है। तो ये तीनों चीज़ को मिलाकर आपको दो दिन के लिए या तो फिर एक दिन के लिए रख देना होगा। तो देखिए हमने पहले से भिगा कर रखा था अपने खाद को, आपको सिर्फ दिखाने के लिए मैंने फिर से बनाया है। तो दो दिन के लिए हमने बनाकर खाद को रख दिया था। अब इसको खूब अच्छी तरह से आपको मिलाना होगा क्योंकि जो वर्मिंग कंपोस्ट रहती है वो नीचे बैठ जाती है। तो उसको जब आप अच्छी तरह से मिला लेंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से पानी में मिल जाएगा। फिर इसको आपको अपने पौधे में देना होगा, लेकिन इसको आपको डाइल्यूट करना होगा। इसमें हमने दो चम्मच बोन मील भी मिलाया है। अगर आपके पास बोन मील नहीं है तो रॉक फास्फेट का भी यूज कर सकते हैं।
और बोन मील पौधे की फास्फोरस मिल जाती है और डीएपी से नाइट्रोजन मिल जाती है। पौधे के लिए फास्फोरस बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहती है। पौधे की ग्रोथ तेज़ हो जाती है, पौधे को रूट मजबूत हो जाती है। तो ये सभी चीज़ों को आप अच्छी तरह से मिला लीजिए। मिलाने के बाद आपको इसको डाइल्यूट करना होगा, आपको ऐसे नहीं देना है। के लिए आपको एक ठो बर्तन लेना होगा। आप मग वगैरह भी ले सकते हैं अपने हिसाब से, जिससे कि आप आधा लिक्विड fertilizer और आधा आप सादा पानी मिलाकर अपने लिक्विड fertilizer को इस तरह से आप बनाकर आप पौधे में दे सकते हैं। तो हमने आधा लिक्विड fertilizer लिया है और आधा मैं उसमें पानी मिला दूँगी। तो दोनों को अच्छी तरह से मिलाने के बाद आप अपने mogra के पौधे में दे सकते हैं। और इस लिक्विड fertilizer को आप गुड़हल के भी plant में दे सकते हैं, mogra के plant में दे सकते हैं। जितने भी फूल वाले पौधे हैं सभी में आप दे सकते हैं। अब इसके, इस fertilizer को देने के बाद पंद्रह दिन के बाद आपको फिर कौन सा खाद देना चाहिए जिससे कि जो फूल आते हैं, फूल जो है बड़े साइज़ के आए और बहुत ही अच्छी मात्रा में फूल आए। तो जो मैंने खाद आपको बताया था, ये खाद मैंने अपने पौधे में पंद्रह से बीस दिन पहले दिया था और उसके बाद का ये रिज़ल्ट है, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पौधे की ब्रांच में, सभी ब्रांच में ज़्यादा से ज़्यादा कलियाँ आई हुई हैं और बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में ज़्यादा कलियाँ हैं और जब ज़्यादा कलियाँ रहती हैं तो उसी पर ज़्यादा से ज़्यादा फूल बनते हैं। तो अगर आपने अपने mogra के पौधे में खाद नहीं दिया है तो जैसा मैंने बताया है बिल्कुल उसी तरह से आप अपने पौधे में दे सकते हैं। फिर उस खाद को देने के बाद पंद्रह दिन बाद आपको एक खाद और देना है, उसके बारे में मैं आगे बात करूँगी। तो खाद को देने से पहले आपको अपने पौधे में गुड़ाई कर लेना चाहिए। गुड़ाई दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहती है। आपको पंद्रह से बीस दिन में, पच्चीस दिन में एक बार गुड़ाई ज़रूर करना चाहिए। गुड़ाई से एरिएशन अच्छा हो जाता है, पौधे की जो रूट रहती है रूट को हवा भी लग जाती है और रूट्स में धूप और हवा मिलने से रूट्स मजबूत होते हैं। तो यहाँ पर हमने गुड़ाई कर लिया है। अब गुड़ाई करने के बाद मैं जो खाद मैं बता रही हूँ, अगर आप उस खाद को दे देंगे तो आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा mogra के पौधे में फूल आने लगेंगे और जो फूलों का साइज़ रहता है काफ़ी बड़े साइज़ का भी आएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आपके mogra के पौधे में हज़ारों की संख्या में फूल आएंगे। तो ये है केमिकल पोटास। आप इस टाइम अपने पौधे में केमिकल पोटास डाल सकते हैं क्योंकि अभी ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ रही है।
और जैसे जैसे गर्मियाँ बढ़ेंगी, अप्रैल, मई, जून का महीना आएगा तो आप उस टाइम अपने पौधे को किसी भी तरह का कोई केमिकल खाद बिल्कुल ही ना दें, चाहे वो डीएपी हो, चाहे तो इस तरह का केमिकल पोटास हो। लेकिन अभी इस टाइम आप अपने पौधे में दे सकते हैं, क्योंकि अभी ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ रही है। तो हमारे पौधे में इस तरह की केमिकल पोटास देने से किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा। तो पंद्रह से बीस दिन के बाद जो खाद हमने बताया था, उसके पंद्रह दिन बाद इस खाद को आपको देना है। अगर आपने वर्मी कंपोस्ट लिक्विड बनाकर दे दिया है तो पंद्रह से बीस दिन के बाद इस खाद का आप अपने पौधे में यूज कर सकते हैं। तब आप देखेंगे कि पौधे में बहुत ज़्यादा से ज़्यादा कलियाँ आने लगेंगी और उसमें फूल भी आने लगेंगे। अगर आपके mogra के पौधे में किसी भी तरह का कोई रिस्पांस नहीं मिल रहा है, फूल नहीं आ रहे हैं, तो इस तरह के खाद को आप इस्तेमाल कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा फूल पा सकते हैं। mogra के पौधे को अभी आप इस टाइम पूरे दिन भर की धूप में रख सकते हैं और जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी, मई जून का महीना आएगा तो उस टाइम आपको तीन से चार घंटे की धूप में सिर्फ रखना होगा। और फ़िलहाल अभी तो आप पूरे दिन भर की धूप में इसको रखिए, तभी आप इसमें फूल पा सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा mogra के पौधे हैं तो जो खाद मैंने बताया है लिक्विड खाद, उस हिसाब से आप अपने पौधे में देने के लिए कम ज़्यादा कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप अपने mogra के पौधे में पानी बहुत ज़्यादा आपको मिट्टी को गीली नहीं करनी है। जब आपको लगे कि मिट्टी ऊपर की लेयर सूख चुकी है तभी आप उसमें पानी दीजिए। और जब भी आप पानी दीजिए तो आप अपने गमले को भर दीजिए, ताकि जो है कि पानी जो आप दे रहे हैं रूट तक पहुंच जाए। अगर आप ऊपर ऊपर पानी देंगे तो रूट तक नहीं पहुंचेगा, इससे रूट में किसी भी तरह का कोई डेवलपमेंट नहीं होगा। तो आगे जो ऊपर की ब्रांच रहती है उसमें किसी भी तरह के कोई नमी नहीं आएगी और आप फूल भी नहीं पा सकते हैं। तो आपको पानी चेक करके देना चाहिए। और इस टाइम आप mogra के पौधे को सनलाइट में रखिए और जो खाद मैंने बताया है उस खाद को आप अपने mogra के पौधे पे दीजिए। तो फ्रेंड्स, स्टेप बाय स्टेप मैंने बता दिया है। और वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक शेयर कमेंट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.